Hello friends, welcome to Pharmacy Companion. आज जिस टॉपिक लेकर आए हैं वो बच्चों से लेकर एज्ड पर्सन सबने फेस किया, नासल ब्लॉकेज, जिसमें ठंड लगने से नाक बंद हो जाता है और सांस लेने में दिक्कत होता है। दो बहुत ही अच्छा medicine है जो नासल ब्लॉकेज में यूज़ किया जाता है। एक है Xylometazoline जो कि otrivin नाम से जाना जाता है, और एक है Oxyetazolize जो कि Nasivion नाम से जाना जाता है। ये दो ब्रांड नेम है। इन दोनों medicine कैसे काम करता है, मतलब Mechanism of Action क्या है। ये alpha receptor agonist produce vasoconstriction, मतलब ये medicine जाके बाइंड करता है अल्फा रिसेप्टर में, जिसका काम है वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन करना। जो डायलेट नासल एरिया में जो ब्लड वेसल है वो जो डायलेट हो गया था वो अब कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाएगा, तो जो सांस लेने में जो दिक्कत हो रहा था वो अब दिक्कत नहीं होगा, वो अब नॉर्मल ब्रीथिंग स्टार्ट होगा, तो नासल ब्लॉकेज से आप रिलीफ मिल जाएगा। अब डोज क्या है, Otrivin one to two drop on block nostril, जिस नाक बंद है उसमें एक से दो ड्रॉप डाला जाता है। अब पेडियाट्रिक मतलब बच्चों के लिए 0.05% सॉल्यूशन और एडल्ट के लिए 0.1% सॉल्यूशन। तुम pharmacy में जाओगे, जाके अगर बोलोगे बच्चों के लिए है तो वो 0.05% दे देगा, अगर एडल्ट है तो उस, उसके लिए 0.1% देगा। अब Nasivion में भी सेम है, one to two drop on block nostril, बंद नाक में एक से दो ड्रॉप। और इसका डोज क्या है पेडियाट्रिक मतलब बच्चों में 0.025% सॉल्यूशन और एडल्ट में 0.05% सॉल्यूशन, जो pharmacy में अवेलेबल है। तुम जाके बोलोगे बच्चों के लिए या बड़ों के एडल्ट के लिए, तो उस हिसाब से वो ये medicine तुमको प्रोवाइड कर देगा। Medicine रिलेटेड जानकारी के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अगर कोई भी क्वेश्चन है मन में तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।